हलो मुझा यह मुझा गुष्ञान न सreibt y99 हमने टायम यांड व्र्क का टापिक स्टार्ट के था ऐर इसा एक लिक्च्चर आया है अल्यडी इसमें हमने फ़ार्मॉले पड़े थे और कुशन कि था इस lecture में हम question practice करेंगे एक formula रहा गया ऐसा यह आगे use होगा तो यह पहले पढ़ते है A can do a certain work in M days and B can do the same work in N days they work together for P days and after this A left the work then in how many days did B alone do the rest of work A कोई काम करता है M days में उसको complete करता है और उसी काम को B complete करता है N days में they work together for P days उन्होंने P मतलब कोई value है P की P days एक साथ काम किया और उसके बाद A left the work A ने काम छोड़ दिया और फिर हमें बताना है कि how many days did B alone do the rest of the work मतलब जो remaining work होगा वो कितने दिन में B complete करेगा In how many days did B alone do the rest of the work तो जब वो क्या होगा required time M N minus P into M plus N upon M days M जो number जितने time में A ने complete किया था और N है जितने time में B complete करता है उसकाम को minus P P है जितने time उन्होंने एक साथ काम किया है into M plus N upon M ये खास क्यार रखना ये कौन सा है जो number जो left हुआ A left the work जिसने काम छोड़ दया उसने जितने time में वो complete करता था इस काम को उसका वो number of days अपान में लिखना है और इसी का part 2 है when after P days यहां पे था A left the work P days के बाद जब B काम छोड़ देगा then in how many days did A alone do the rest of work मतलब ये है यहां तक तो same है ये इदर भी A can do certain work in M days B do the same work in N days they work together for P days उसके बाद है ये when after P days B left the work ठीक है then in how many days did A alone do the rest of work तो जब P days के बाद B काम छोड़ जाता है उसके बाद कितने दिनों में A अकेला remaining work complete करेगा यही आएगा उपर MN minus P into M plus N लेकिन अपान में आएगा N तो N किसके लिए था B के लिए और B यहां पे left हो रहा है यह छोड़ रहा है काम तो अपान में एक ख्यार रखना जिसका निकालना है हमने जैसे B का निकालना था और अपान में आया A का मतलब जो छोड़ रहा है काम और यहां पे A का निकालना था और अपान में आया जो काम छोड़ रहा है that is B, तो B के लिए end is है तो ये था फार्मूला ये आगे question में use होगा अब हम कुछ questions practice करेंगे previous years questions अब question है हमारा एक question हमने कल किया था तो ये है question number two if A and B can do a work in 10 days, B and C can do the same work in 12 days and A and C can do the same work in 15 days then time taken to complete the work by working together is A और B कोई काम complete करते हैं 10 दिन में और वही काम B और C जब एक इस्था काम करते हैं तो वो उस काम को 12 दिन में complete करते हैं A और C उस काम को complete करते हैं 15 दिन में हमने बताना है कि कितना time लगेगा जब वो एक साथ काम करेंगे उस काम को complete करने में उनको कितना time लगेगा तो इसको योज होगा formula number 6 जो हमने पिछले lecture में पाड़ा है वो क्या है वो मैं बताता हूँ आपको formula number 6 यह है if A and B can do a work in X days वहाँ पे भी यही था X की जगा कुछ value है फिर है B और C उसकाम को करते हैं Y days में Y की जगा कुछ उदर है value फिर C और A उसकाम को करते हैं Z days में Z की जगा कुछ value है उदर then total time taken to complete the work when A, B and C work together जब तीनों एक साथ काम करते हैं तो कितना time लेंगी उसकाम को complete करने में वही उदर question भी है और हमने ये वाला formula यूज करना है ये भी कर सकते हैं ये भी हम ये एक वाला करेंगी ये direct में है twice xyz upon xy plus yz plus zx x इदर है y इदर है और z इदर है वहाँ पर x की कुछ value है y की भी और z की भी तो वो value हमने put करने हैं इस formula में तो हमारे पास वहाँ पर था a and b can do a work in x days x क्या है हमारे पास यहाँ पर x की जगा 10 है हमारे पास फिर था b and c can do the same work in y days y की जगा यहाँ पर 12 है and z की जगा हमारे पास है 15 बस ये value उस formula में put करने है तो हमें question निकल जाएगा therefore required time required time जो हमें निकालना है days में हमने निकालना है ये वो कह है twice x y z upon जो formula है हमारा x y plus y z plus z x अब सीधा value put करते जाओ तो ये निकल जाएगा x twice इधर ही आएगा x की value into 10 y की 12 फिर है z z की 15 अपन xy 10 into 12 y z plus y z 12 into 15 plus z x z की 15 और x की 10 this equal to 2 10s are 20 into 15 12s are 180 होता है अब आन में इन तीनों को करेंगे 12 10s are 120 12 15s are 180 and plus 15 10s are 150 उपर हम ऐसी रखेंगे ताकि calculation में एजी रहेगा हमारे पास इन तीनों को आप add करना है हमें 120 प्लाइटी प्लाइटी प्लास 120 होगा 300 प्लास 150 तो याएगा 450 अब देखो 450 आया हमारे पास ये 0 और ये 0 कैंसल करेंगे हम और उसके बाद ये भी 9 से ड्वाइड होता है ये भी 9 से दोनों को 9 से करेंगे 2 9 0 18 and 5 9 0 45 आया इदर 5 उसके बाद 5 से ये ड्वाइड होता है 5 4 0 20 और हमारे पास बचा 4 into 2 तो कितना आया 8 days तो ये हमारा अंसर है 6 स्क्राद 2 2 3 तो ये टाद 2 तो ये रवाइड होता है क्वाइड होता है A man and a woman can do a piece of work in 30 days and 40 days respectively. Both begin together but after a certain time the man leaves off. In this case the woman finishes the remaining work in 10 days. after how many days did the man live एक आदमी और एक औरत कोई काम कंप्लीट करते हैं आदमी कंप्लीट करता है उसको 30 डेज में और वोमेन करते है उसकाम को कंप्लीट 40 डेज में और दोनों ने वो काम एक साथ स्टार्ट किया but after some time the man lives up और कुछ time के बाद आदमी ने काम छोड़ दिया वो चला गया इन दिस केस दे वोमेन फिनिशे दे रेमेनिंग वर्क इन 10 डेज और उसके बाद जो रेमेनिंग वर्क था वोमेन ने कंप्लीट किया 10 डेज में after how many days did the man live और हमें बताना है कि कितने time के बाद कितने दिनों के बाद man चला गया कितने दिनों के बाद उसने काम छोड़ दिया इसके लिए हमें formula है formula number 14 है तो वो हमने apply करना है formula number 14 यह है if a and b can do a piece of work in a and b days respectively both begin together but after some days a leaves of the work and the remaining work is completed by b in x days the time after which a left is given by t equal to b minus x upon a plus b और उपर है into a वहाँ पर a की जगा man है b की जगा woman है और यहाँ पर a days a complete करता है a days में b complete करता है b days में वहाँ पर है man कितने days में complete करता है वहाँ पर 30 days में man और woman 40 days में करता है उसके बाद कुछ दिनों के बाद a चला जाता है और जो remaining work है यहाँ पर वह x days में woman complete करती है तो वहाँ पर है 10 days में मतब x की value 10 है तो वह values put करनी है हमने तो यह निकल जाएगा हमारा question तो यह formula है formula number 14 जो हमने इस question में use करना है formula में था हमें a और b की form में तो यहाँ पर man है a की जगा हमें और पास man है question में और b की जगा है हमारे पास woman here a equal to man and b equal to woman मतब यह values हमने आगे put करनी है फिर और formula में था a मतलब a complete करता था a days में work मतलब small a's में तो यहाँ पर man complete करता है 30 days में a की value है 30 इसी तना से b की value है woman कितने days में complete करती है 40 और x की value है 10 formula में था कि remaining work woman complete करती है x days में और यहाँ पर है remaining work करती है complete 10 days में x की value है 10 और time हमने निकालना है कि कितने time के बाद यह चला गया था तो बस अब formula में हमने यह values put करनी है तो हमारा question निकल जाएगा therefore required time क्या था formula b आपने compare करना है यह formula और यह question तो आपकी यह values निकल जाएगी b minus x into a upon a plus b यह था हमारा formula तो b क्या है हमारे पास b की value है put करवा b की value b की है 40 minus x x की है 10 into a a की है 30 divided by a plus b a की है 30 और b है 30 और b है 40 40 अब यह कितना बना 40 minus 10 30 bar into में है 30 already इदर अपन 30 plus 40 70 अब इस 0 इस 0 को cancel करेंगे हम यह बनेगा फिर 30 into 3 90 33,000 90 और divide में हाएगा 7 अगर इसी को हम mixed fraction की form में लिख सकते हैं यहाँ पर 7 12 साथ 84 12 यहाँ पर और फिर 6 7 into 2 12 84 plus 6 90 आया यह 90 और अपन में यह 7 इतने days के बाद यह चला गया था काम छोड़के next question हमारा question number 4 राम रहीम और शाम केंड़ आ वर्क इन 60 देज 45 देज और 30 डेज रस्पेक्टिवली for this work they got रपीज 5200 शेर अफ राम राम रहीम और शाम कोई काम करते हैं राम कंपलीट करता है उस काम को 60 देज में रहीम 45 देज में शाम 30 देज में और इस काम के लिए उनको 52 तो 100 मिल रहा है तीन को मतब कंबाइन हमने बताना है इसमें राम का शेर क्या है राम को कितने पैसे मिले इसमें से solution राम रहीम शाम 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 वन देवर्क वन देवर्क इज यहाम बार्मला नमर फर्स्ट किया था इस एक पैसे पीस of work in x days देन वन डेवर्क होता था वन देवर्क एक्वल टू राम गएक्स यहां पे राम कंप्लेट करता है 60 डे तो वन डे कितना होगा और आम का, 1 by 60, यह formula number first है, हमने यूज किया इदर, 1 by 60, और रहेम करता है 45 में, तो यह कितना हो, 1 day बार किसका कितना आएगा, 1 by 45, और श्याम करता है 30 में, तो 1 day बार किसका आएगा, 1 by 30, respectively, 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 हमें लिख भी दूँगा, C formula number 1, जो first lecture में हमने पढ़ा है, पहले हम ratio निकालेंगे, इनके work की, ratio of working, 1 by 60, is to 1 by 45, is to 1 by 30, अब फिर से यह, हमने पहले पी किया हुआ है, अब हमने denominator को cancel करना है, तो वो कैसे cancel करेंगे, हम कुछ चीज से multiply करेंगे, तीनों से, जो इस से भी divide होता हो, इस से भी और इस से भी, तो वो होगा, LCM इनका, अब इनका LCM है 180, LCM of 60, 45 is 180, तो इसी से multiply करेंगे, LCM से इसलिए करेंगे, क्योंके वो तीनों से divide होगा, मारे multiply करना है, हमने तीनों में एक में नहीं कर सकते हैं, 1 by 60 into 180 is to 1 by 45 into 180 is to 1 by 30 into 180, ठेक है, 180 को multiply किया, और यह हमारे पास LCM है, हम यहां पर कुछ भी number multiply कर सकते हैं, तीनों number में, इसमें कोई फरक नहीं होगा, यह cancel होगा, फिर same term आएगी, LCM हमने इसलिए किया क्योंके LCM इससे भी divide होगा, इससे भी divide होगा, इससे भी divide होगा, मतलब यह common multiple है तीनों का, अब जब हम करेंगे इसको, 00 cancel and 630, 18, that is 3 आएगा इदर, ऐसे भी 630, 180, 452090, 4540, 180, यहां पर 4 आया, 00 cancel, 3618, that is 36180, यहां पर 6 आया, हमारे पास ratio आया, 3 is to 4 is to 6, और total amount कितना है हमारे पास, total amount, total amount है हमारे पास, रुपीज, 5200, हमने निकालना है राम का share, इस टाइप की question हमने पहले भी किये, होए है यह एक formula भी है, शायद ratio and proportion का share निकालने का formula है, वहां पर, अब यह हमें, यह, मतलब अब यह याद हो गया है, कैसे use करना है इसको, therefore, राम share, वह कितना होगा, वह actually में यह formula है, लेकन आपको यह ऐसे भी आना चाहिए directly, राम के लिए क्या है, पहले राम, फिर रहीं, फिर शाम, राम के लिए 3 है, रहीं के लिए 4 है, और शाम के लिए 6 है, उपर आता है, numerator में उसी का जिसका हमने निकालना है था हमने राम का निकालना है राम के लिए 3 है denominator में इन तीनु का add आता है मैं direct एक step लिखूँगा 3 प्लस 4 प्लस 6 करना है हमने तो वो लिखना है 3 प्लस 4 7 7 प्लस 6 कर दूँगा कुछ लोगों को ठीक है denominator में यह तीनु का sum करना होता है all multiply में करना होता है जितना हमारे पास total amount उन तीनु में तक्सीम करना है यह आएगा 3 अपन 3 प्लस 4 7 इंटो 6 7 प्लस 6 13 3 बाइ 13 multiply में 5200 अब देखो 52 divided होता है 13 से completely 13452 तो यह आएगा हमारे पास 3 इंटो 13 से जब करेंगे 4 तो यह complete होगा divided 400 से ठीक है 13 452 फिर यह 20 तो कोशिट पे आया 400 तो यह आया हमारे पास 400 3 इंटो 412 तो राम का शेर कितना आया इसमें से 12 100 इसे तरह से अगर हमें रहीम का निकालना होता है या शाम का निकालना होता हमें यहां पे उपर फोर लिखना था नीचे सेम होता यह भी सेम होता फिर calculate करना था और श्याम का निकालना होता था हमें यहाँ पे six लिख ना था ऊपर नीचे यह से हम होता और यह से हम होता फिर calculate करना था फिर हम तिनों का निकाल सकते थे दो का निकालने बाद तीसरा यह निकल जाता दो का अगर निकल जाता तो उनको sum करते हम और टोटल है 52, 52 में से वो sum minus करते तो third one का वैसे भी निकल जाता लेकिन ऐसे भी formula के हिसाब से निकल जाएगा next question है question number five PQ and R take rupees 1320 to do a piece of work PNQ do it by 11 of that work and remaining work is completed by R the share of R is PQ और R कोई काम करते हैं और उस काम के लिए वो तेरा सो बीस रपे लेते हैं उस काम को करने के लिए वो collectively तेरा सो बीस रपे लेते हैं और P और Q उसमेंसे जो total work है उसमेंसे 8 by 11 जो work है वो PNQ करते हैं combine उसके बाद जो उसके अलावा 8 by 11 के अलावा जो remaining work बचता है वो complete करता है R the share of R is R का share कितना होगा मतलब R को 1320 मेंसे कितना पैसा मिलेगा इसको भी ratio में कनोट करना पड़ेगा उसके बाद हम ऐसे ही करेंगी जैसे उपर किया है solution total amount कितना है हमारे पास rupees 1320 यह हमारे पास total amount है total work को भी हमने जब भी कहीं होगा ऐसा situation किसी ने किया और हमने तीन बंदे या दो बंदे हो एक ने complete किया कुछ work तो दोस्ते का नकालना हो तो हम लिकालते हैं one minus total work हमेशा one के एक वल होता है पूरा मतलब whole है one मतलब जो हमने fraction में पड़ा था ना कोई whole चीज़ है अभी इसको हमने divide नहीं किया है उसमें से इसमें से इसको फिर हमने 8 by 11 पार्ट में divide किया है उसमें से 8 पार्ट उन्होंने किया है पी प्लस क्यों ने 8 by 11 one का यहां के मतलब है अभी पूरा काम है यह अभी किसी ने कुछ नहीं किया है work done by pn क्यों कितना आएगा work done by p plus q लिखूंगा मैं सीधा यह given है हमारे पास p plus q में क्योंने इसमें से 8 by 11 work किया है 8 by 11 पार्ट किया है therefore हमने हमें यहां से r का work नेकल जाएगा वो क्या आएगा total work अगर वो आएगा total work minus p plus q लिखूंगा work को आएगा तीनों ने काम किया है तीनों में से r का कितना होगा total में से जो p plus q लिखूंगा तो total कितना है हमारे पास 1 minus और p plus q कितना किया है कितना है 8 by 11 इसको जब करेंगे 11 into 1 बनेगा 11 into 1 11 minus 8 3 यह बनेगा 3 by 3 by 11 11 बंदर 11 minus किया यह 8 11 minus 8 आया 3 अब आन में यह 11 अब हम ratio निकालते है therefore p plus q share is to r share क्योंकि हमें share निकालना है तो वो ratio में हम पहले इसको देखेंगे किस ने कितना किया है p plus q ने कितना काम किया है 8 by 11 और r ने किया है 3 by 11 इसी को हम लिख सकते हैं 11 और 11 cancel होगा इधर भी denominator में है इधर भी denominator में है तो यह आएगा 8 is to जब ratio में same चीज़े हो तो denominator में अगर इधर भी same हो इधर भी तो वो cancel होता अगर numerator में same चीज़ होती वो भी cancel out होती है क्योंकि यह fraction होता है इसका मतलब है fraction या ता 8 by 11 divided by मैं पता ही देता हूं आपको 8 by 11 यह और इस ratio का मतलब भी divided होता है divided by 3 by 11 फर्स्ट और थर्ड कैंसल होती है अगर सेम हो और सेकड़ और फोर कैंसल होती है अगर सेम हो 11 11 कैंसल होकर हमारे पास बचेगा 8 by 3 इसको ही हम लिखते है इस टू थरी वह हमने लिखा डायरेक्ली तो यह इतना करने की जुरूरत नहीं होती है यह डायरेक्ली कैंसल आउट हो जाते हैं तो यह आया हमारे पास एट इस टू थरी तक हमने किया पहले टोटल अमोड हमने लिखा 13-20 वर्क ऐसको क्यों करिए और यफे' वरक के हिसाब से इनको share मिलेगे जितना काम करेंगे उसे हिसाब से इनको इनका यह पैंसा मिलेगा वेज मिलेगी और आर का share है 3 by 11 11 11 cancel हो गया तो यह एट इस जो 3 जो उपर हमने यूज किया formula share के लिए therefore और share equal to 8 है P plus Q के लिए और combined P plus Q के लिए 8 है और R के लिए 3 है तो जिसका हमने निकालना हो तो वो उपर हमने लिखना हो तो हमने R का निकालना है तो R के लिए 3 है upon 8 plus 3 11 और total amount कितना था 13 120 यह आएगा 3 upon 11 8 plus 3 11 into 13 20 this equal to अब देखो 132 divided होता है 11 से 12 10 और 120 12 11 और 132 that is 11 को जब हम इससे divided करेंगे हमारे पास आएगा 12 ठीक है जब 132 को divided करेंगे 11 से तो आएगा 12 जब फिर यह 0 को भी cancel करेंगे तो इधर आएगा कोशिट में 0 तो यह बना 120 into 3 यह कितना आएगा 12 into 3 36 और यह 0 लगेगा तो यह आया है इसका शेर और अगर पी प्लस क्यों का शेर भी निकालना होता है तो टोटल में से प्लस क्यों का निकाल सकते थे लेकिन सेपरेटली ना पी का हम निकाल पाएंगे न क्यों का क्यों के separately हमें कुछ नहीं बताया गया है हमें P plus Q का combine बताया गया है और R का separate बताया गया है question number 6 9 women can complete a piece of work in 19 days how many days will 18 women take to complete the same piece of work 9 women है वो किसी काम को complete करते हैं 19 days में और हमने बताना है 18 women कितने days में उसी काम को complete करेंगी अगर आप इसको directly में तो method की हिसाब से कराऊंगा जो हमने formula लिखा है अगर इसको directly भी कर सकते हैं आप क्योंके 9 women अगर करते हैं 19 days में 18 women कितनी करेंगी मतलब women का number double हो गया तो अगर double हो गया तो days half होंगे कम दिन लगेंगे तो 19 का half सिधा आएगा 9.5 इसको directly भी कर सकते हैं क्योंकि ये इसका half होगा अगर women double कर देंगे तो काम उतने days कम होगा उतना half होगा सिधा directly half होगा लेकिन हम करेंगे formula के हिसाब से तो formula इसका हमारा ये है formula number 7 मैंने लिख भी दिया यहां पर if m1 persons can finish w1 work in d1 days and m2 person can finish w2 work in d2 days then relation is अगर m1 बंदे हैं वो finish कर जैसे इदर 9 woman है यहां पर 9 की जगा m1 है और person की जगा यहां पर woman है करते हैं किसी काम को complete d1 days में और d1 की value यहां पर 19 है w1 work है w1 की value नहीं बता इससे तक बताया है कि same work है यहां पर w1 और यहां पर w2 same है और फिर m2 person finish करते हैं w2 work w2 work को d2 days में तो relation क्या है m1 d1 m1 d1 upon w1 equal to m2 d2 upon w2 लेकिन यहां पर जो condition है different work है w1 is different w2 is different लेकिन हमें जो question में है वह same piece of work है तो मतलब w1 and w2 are equal जो cancel हो जाएंगे यहां एगर relation में m1 d1 equal to m2 d2 हमारे पास अब जब हम लिखेंगे here हमारे पास क्या है m1 person है तो यहां पर 9 woman है person की जगा यहां पर woman है person की जगा man हो सकता है woman हो सकता है child हो सकता है तो person की जगा woman है और m1 person है यहां पर 9 woman है तो m1 आया हमारे पास 9 उसी तरह से है फिर formula में d1 to d1 है हमारे पास 19 days पहले यह लिखो उसके बाद है w1 हम बाद में लिखेंगे एंड पर उसके बाद है m2 कितना है हमारे पास 18 और d2 वह हमने निकालना है कितने दिनों में वह हमें पता नहीं है अब बचा w1 w1 और w2 सेम है क्योंके same work है यह नहीं बताया है कि कितनी quantity का work है सिर्फ इतना बोला है कि work है लेकिन condition है सेम तो मतलब w1 को हम w2 के बराबर लिख सकते हैं तो इसको हम common में लिखेंगे सीधा w1 की जगा भी यहां पर हम लिखेंगे w1 की जगा भी यहां पर हम लिखेंगे में फार्मूला क्या बनेगा हमारा m1 d1 w1 की जगा w m2 d2 w2 की जगा भी w value foot क्या करो तो question निकल जाएगा अब हम हाँ यह w और यह w cancel हो जाएगा जैसे मैंने पीछे बोला numerator में सेम होगा तो वह cancel denominator में सेम तो cancel तो हमारे पात बच्चा m1 d1 equal to m2 d2 ठीक है m1 क्या हमारे पास 9 d1 क्या हमारे पास 19 value put करने हमने m2 क्या हमारे पास 18 वो d2 हमने निकलना है d2 को हम सिदा ऐसे रखेंगे यहां से हमें d2 निकल जाएगा d2 को इधर ही रखेंगे इस साइड आएगा 9 into 19 और यहां पर यह multiply में है d2 के साथ जब इस साइड लेंगे रेड़ाइड होगा तो बनेगा 18 upon में इसको जब करेंगे 9109 92018 यह आया 19 by 2 तो यह बनेगा 9.5 days 19 by 2 कितना होता है 9.5 days तो मैंने पहले ही बिताया था इसको आप डायरेक्ट ले भी कर सकते हो क्योंके number of women को double किया गया है 9 है फिर 18 से double तो number of days लगेंगे वह half हो जाएंगे 19 का half आएगा 19.5 यह यह formula number 7 part 1 है उसके 2 part है तो हमने part 1 use किया है अब next question हमारा next question हमारा question number 7 10 men can make 20 toys in 12 days working 12 hours a day then in how many days can 24 men make 32 toys working 16 hours a day 10 आदमी 20 toys बनाते हैं 12 दिन काम करते हैं और एक दिन में वह 12 hours काम करते हैं और हमें बताना है कि कितने दिन में 24 24 men 32 toys बनाएंगे और वह काम करेंगे 16 hours a day और यह जो है इसको भी formula number 7 हमने use करना लेकर part 2 वहां पे सिर्फ जो part 1 है m1 person can finish w1 work in d1 days और जो part 2 है यहां तक से हम है तो वहां पे है working t1 hours मतब time भी देवाद है एक दिन में कितना यहां पे वह नहीं है और इसी तरह m2 person can finish w2 work in d2 days working t2 hours फिर यह relation में होता है m1 d1 t1 upon w1 m2 d2 t2 upon w2 तो वह हमने फिर यह values फूट करनी है तो question निकल जाएगा तो यह हमारे पास formula 7 part 2 जो हमने use करना इस question में if m1 person finish w1 work in d1 days working t1 time time मतलब यहां पे और भी हो सकता है minute भी हो सकता है each day and m2 person finish w2 work in d2 days working t2 time each day then m1 d1 t1 upon w1 equal to m2 d2 t2 upon w2 अगर m1 person किसी काम को finish करते है कोई काम है w1 उसको finish करते है d1 days में और एक दिन में वह काम करते है t1 time मतलब t1 hours भी हो सकता है t1 minutes भी हो सकता है second भी हो सकता है और एक दिन में वह t1 यहां पर question में hours है और m2 persons w2 work को finish करते है d2 days में और वह एक दिन में t2 hours काम करते है t2 time काम करते है then यह relation है तो अब हमने सीदा यह values निकालने है इसको और question को compare करके तो हम फिर वह इस formula में put करनी है here compare वहां पर m1 person की जगा है 10 हमारे पास m1 है वहां पर 10 जब हम इस formula को और question को compare करेंगे m1 की value 10 है d1 12 days में वह complete करते है काम को t1 that is working t1 time वहां पर है t1 कितना है 12 12 hours एक दिन में वह काम करते है जो question में बताया है d2 हमने find out करना है this is question mark और t2 बताया गया है कि यह 16 hours काम करेंगे और w2 तो इस वकत इन्होंने 32 toys बना है मतब w1 and w2 are different w1 is 20 w2 is 32 तो यह सारी चीज़े अब हम put करेंगे इस formula में 9 m1 d1 t1 upon w1 equal to m2 t2 t2 upon w2 this implies m1 कितना हमर पास 10 into d1 12 into t1 12 upon है w1 w1 कितना हमर पास 20 20 तो राइट साइड क्या है m2 m2 कितना हमार पास 24 d2 कितना है यह निकालना है इसको हम ऐसे रखेंगे d2 को d2 कितना है 16 and upon में है w2 w2 कितना है 32 ठीक है this implies size d2 को हम इधर ही रखेंगे तो बाकी को d2 आया equal to के एक साइड और फिर हम यह टूर मैसी रखेंगे 10 into 12 into 12 upon 20 ठीक है यह वाली टूर मैसी और d2 को हमने इधर ही रखा इन तीन इसको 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 इससाइड लिया यह अपान में है तो जब उससाइड लेंगे तो यह क्रास होके multiply उपर आएगा 32 और यह उपर है तो यह multiply आगा होके इधर आएंगे 24 into 16 ठीक है यहाँ पर यह अपान में था तो इससाइड लिया तो आया multiply में उपर 32 और 24 उपर थे numerator में तो इससाइड लेंगे यह denominator में आएगा cross multiply यह वाले इधर यह वाले इधर ठीक है और d2 को इधर ही रखा हमने अब देखो अब इस simple सी calculations है तो इसको भी देख लेते हैं हम यह 0 यह 0 हो गया cancel ठीक है 2 1s are 2 2 6 are 12 12 1s are 12 2s are 24 16 into 2 32 यह 16 और यह 16 को इससे multiply करेंगे बनेगा 32 और उपर भी 32 यह 32 और यह 16 तो यह cancel मतब यहां से भी सारा cancel हो यहां से भी cancel हो सिरफ 6 बचा हमारे पास यह हमने find out करना था 6 days तो दी 2 की value कितनी आई 6 days तो कितने दिनों में वो काम करेंगे 24 men 32 ties बनाने के लिए वो 6 days करेंगे question no.8 five men can complete a piece of work in 24 days in how many days will 12 men complete the piece of work और यह question similar है question no.6 से बिल्कुल same question है वहां पे कुछ 9 men था और फिर यहां पे 18 वहां पे woman था यहां पे man है और वहां पे 18 था तो यह बिल्कुल same है वही formula apply होगा m1 d1 equal to appointment और यहां पे भी same work है वहां पे formula से भी करेंगे हैं और मैं दूसरा method भी बटाऊंगा इसको अगर formula कभी बाइदे वे याद न रहे ठीक है formula में क्या हमने करना था ऐसे मैं दोनों से बताता हूं आपको पहले हम करें कि दूसरा method method one लिखूंगा मैं इसको method one five men formula का यह है कि आप directly एक step में कर सकते हो complete the work in कितने दिनों में यह करते हैं twenty four days में अगर कोई काम करते हैं पांच बंदे तो एक इंसान कितने दिन में वो complete करेगा twenty four into five twenty four into five days और हमें पुछा गया है twelve men and twelve men complete the work in twenty four into five divided by twelve जाएगा twelve one zero twelve two zero twenty four two into five equal to ten ten days में इसका अंजर ऐसे भी कर सकते हैं method two जो हमारा जो हमने formula यूज किया है किस में है question number six में तो मैं वो लिखूंगा नहीं यहां पर मैं सिधा apply करूंगा directly तो वो क्या होता था M1 D1 upon होता था w1 लेकिन यहां पर work same है और right side होता था M2 D2 upon w2 लेकिन w1 और w2 same है तो हम w put करेंगे left side होता था M1 D1 upon w1 लेकिन w1 और w2 same है work तो हम w put करेंगे और इस side भी w put करेंगे तो यह था हमारा formula ठीक है तो M1 क्या है five men five यह www cancel होगा तो यह आएगा this implies M1 D1 equal to M2 D2 जब same होगा question में same piece of work तो आपने सरफ यह वाला formula directly याद रखना है ठीक है यह जरूर ही नहीं है यह cancel करने वाला याद रखना M1 into कितना है कितने दिनों में वो complete करता है 24 days में तो D1 है हमारे पास 24 तो right side है M2 M2 12 बताएगा है कि 12 बंदे कितने में करेंगे और D2 हमने find out करना है D2 को हम इसी side रखेंगे यह आएगा 5 into 24 और इसको इसाइलेंगे divided by 12 और यह यहां पर भी था 24 into 5 divided by 12 वह यहां पर भी 24 into 5 divided by 12 यह सब ज्यादा उदर आपने लिखना नहीं है वहां पर सिर्फ यह वाले step आपने लिखने है calculation वाले तो यह था हमारा आज का lecture इसमें हमने कुछ एक फार्मूला पढ़ा हूँ इसके अलावा कुछ क्वेश्चन की एक फार्मूला के बेस्ट पे जो हमने पीछे पढ़े हुए हैं अब शायद दो या तीन lecture आएंगे इस topic को तो फिर finish करेंगे इसको हम और इस lecture को अब हम conclude करते हैं hope आपको समझ आई होगी अगर किसी को परिशान है कहीं पर वो कमेट में बता सकता है या कहीं मुझे से गलती होगी जैसे person भी मुझे थोड़ी सी हुई थी गलती तो आप बता सकते हो उसके वालावा अगर आपने अभी तक channel subscribe नहीं किया तो channel को subscribe भी करें thanks for watching